Hi everyone, this is Harshit Saxena. मैं एक चीज़ आज आप लोग से डिसकस करना चाहता हूँ जो बहुत ही जरूरी है. मैंने कभी इस तरह के प्रोमोशनल वीडियो नहीं किये हैं. कभी मैंने कोई ऐसी वीडियो नहीं डाले हैं. मैं तो, I think, गानों के भी वीडियो अपने जल्दी नहीं डालता हूँ. और ताकि आप लोग ऐसा कुछ सोचें कि ये कुछ प्रोमोशनल या प्रोमोशन के लिए मैं कर रहा हूँ. ऐसा कुछ भी नहीं है. मैं ये चीज इसलिए कर रहा हूँ, क्योंकि ये मेरे को फील हुआ. और ये मैं बहुत दिन से ये चीज देख रहा हूँ. काफी दिन आज हो गए हैं. मतलब मैं क्या बोलू यार, इंडिया-पाकिस्तान का मैच हो रहा है. ये तो क्रिकेट है ना? आप लोग इस क्रिकेट को क्रिकेट से ऊपर लेके चले जाते हो. क्या कर रहे हो आप लोग? आज सुबे से मैं मैच देख रहा था. सुबे से इस वक तक, I think हमने कम से कम दस घंटे अपने मैच में दिये. सारा काम चोड़के, सब कुछ चोड़के. लेकिन, आज इंडिया हारा, मेरे को बहुत दुख हुआ. यहाँ तक कि हम लोग सारे फ्रेंज लोग बैठे थे, हमको एक दो तो अतने डिसार्टेंट हो गया कि जैसे कि पता नहीं उनके दुनिया उजड़ गई या क्या हो गया. ठीक है, मैं मानता हूँ, हमको भी, मेरे को भी बहुत दुख हुआ है. मैं भी आज, लिटरी एक मोमेंट पे हम लोग रोने लग गये थे. लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ, कि क्या हम इंडियन ऐसे हैं? इंडियन हम लोग कैसे हैं यार? हम लोग लोगों की इज़ट करते हैं. हम लोग लोगों को हमारा, हमने कभी किसी की हम बेज़िती नहीं करते थे. लेकिन अभी इतने दिनों से मैं देख रहा हूँ, जब स उनकी बेज़िती करते हैं, उसके बाद मैं कोई भी न्यूस चैनल अगर खोलता हूँ, हर न्यूस चैनल में, हर न्यूस चैनल में, मैं आपको बता रहा हूँ, कि मैं literally irritated हो गया हूँ, और मैं literally ये चीज़ मैं देखता हूँ, आज भी कविताएं पढ़ रहे हैं, आप पाकिस पाकिस्तान को देखा है, वो mostly aggressive होते हैं, लेकिन उन में से किसी की तरफ से भी कोई भी ऐसा comment नहीं आया, कि एक कोई harsh comment उन्हें पलेट के दिया हो, जबकि सामने सामने interviews हो रहे हैं, विरेन सवाग शोई बक्तर को पता नहीं क्या-क्या पाकिस्तान के लेके बोल रहे हैं, व मैं यह चाहता हूं कि मैच अच्छा हो, मैं चाहता हूं कि रिष्टे अच्छे हो, मेरे को हिंदुस्तान में बहुत प्यार मिला है, आप यह बताईए, शोई बक्तर क्यों नहीं ऐसे comment पलेट के विरेन सवाग को दे रहे हैं, और हमारे news channel वाले, मैं बता नहीं सकता हूं कि किस हद तक, पता नहीं कौन कौन, I think कुछ लोग तो ऐसे अनपढ़ गवार लोग बैठे हुए हैं, जो पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं, क्या क्या बोल रहे हैं, कविताएं पढ़ रहे हैं, उल्टी सीधी बाते कर रहे हैं, आप किसी को, हम Indians, मैं खोद एक Indian हूं, और मै मैं बहुत गर्व करता हूं कि मैं भारत में पैदा हुआ हूं, मैं भारत वासी हूं, लेकिन क्या हम लोग ये भूल गए हैं कि हम जाके दूसरे लोगों की बेज़ती करें, जो इनसान हमारे सामने बैठा हुआ हम उसकी बेज़ती करें, क्या हम लोग ऐसे हैं, हम लोग क्य तो दिन भर हमारे लिए पता नहीं कितनी जाने दे रहे हैं, कितनी हमारे लडाईयां लड़ रहे हैं, लेकिन वो लोग कर रहे हैं, ये क्रिकट है, क्रिकट को क्रिकट जैसे आप लोग रहने दीजे, एक गेम होता है, आज अगर A.B. Develius है, वो भारत आता है, तो हम लोग A.B. Develius को कोहुली के बराबर रखके, हम लोग उसके नाम को कितना चैन्ट करते हैं, हम स्टेडियम में जाते हैं, हम A.B. Develius की बैटिंग हमको पसंद है, हमको क्रिकट पसंद है, हम लोग क्रिकट प्रेमी है, क्रिकट मेरे लिए ऐसा है, मेरे को क्रिकट इतना पसंद है, बच्पन से मैं क्रिकट खेला हूँ, और अभी भी अगर म्यूजिक के बाद कोई दूसरी चीज में करता हूँ, तो क्रिकट देखता हूँ, मेरे को इतना पैशन है, लेकिन हम लोग cricket से हट के ये अलग league में बात करने लग जाते हैं और पता नहीं क्यों वो बोलते ना कि बगवान के लाटिय में आवाज नहीं होती यह वही वाला scene हुआ है आज कि हम किसी को इस हद तक दवाएं हम किसी को इस हद तक humiliate कर रहे हैं जबरदस्ती का अब क्रिकट मेरिट्स पर बात करिये ना आप क्या बात दे कर रहे हो हम लाहूर दिखा देंगे तो हम पानी पिला देंगे तो उनको पिशावर याद आ जाएगा तो उनको यह आ जाएगा ऐसे ऐसे कविताय बुला रहे हैं और उसी में जो सामने मीडिया बैठी है पाकिस्तान की वो पलेट के एक चीज भी नहीं बोल रहे है अगर वो भी हमको सामने से रिवर्ट इस तरह से कर रहे होते हैं तो शाद मैं ऐसी बात नहीं करता लेकिन वो हमको पलेट के एक बार भी ऐसा कोई भी रिवर्ट नहीं कर रहे हैं कोई भी हार्श कमेंट नहीं कर रहे हैं ना ही वहाँ के क्रिकेटर्स ना ही वहाँ के लोग ना ही पाकिस्तानी मीडिया इंडिया में जो जिस तरह से चीजें हो रही हैं, I don't know कि मैं क्या बोलूँ, आज इंडिया हार गई है, तो आप सबको विलन मना देंगे, कोली भी विलन हो जाएगा, तो यूबराज भी विलन हो जाएगा, तो पूरी इंडिन टीम विलन हो जाएगी, तो शाद बहुत दिन लोग उनके मैचेस देखना नहीं पसंद करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता मेरा भाई, ये कौन सा हम लोग, हम लोग इंडियन्स हैं, हम लोग को हमेशा से हमारे इतिहास भी आप देखिए, या हमारे आप, हम लोग जो भी हम लोग सीखे आए अपने माबाप से, हर किसी से, हमें तो इज़त करना सिखाया जाता है, और अगर अभी हमको कोई ये बोल देगा, कि आप जाए बॉर्डर पर जाके लड़ाई लड़िये, तो आप में से कोई आधे लोग बाहर हो जाएंगे, कोई भी नहीं आएगा, ऐसे वीडियो बना-बना के सब लोग डालेंगे आप लोग, आप लोग क्रिकेट को मोटो क्यों बना लेते हो यार, ये तो क्रिकेट है, ये तो एक गेम है जिसको हम सब लोग पसंद करते हैं दिल से, हम दूसरी टीम को भी उसी तरह से प्यार करते हैं, और मैं जिर्फ बांगलादेश के लिए बोल रहा हूँ, कर रहे हैं, आज आप मेरे को ये बताएए, विरेन सबाग पर किसी ने पॉंट फ्यू नहीं रेस किया, प्रो वोग किस ने किया विरेन सबाग देओ, आप को इस तरह के Matta इतने बड़े क्रिकेटर हो, आपको इस तरह के tat हैए अफ चरह किम यह बशूरत था, आप क्यों क्रिकिटर जो की खुद एक लेजंड है उसके सामने आप इस तरह की बाते कर रहे हो और वो आपको पले की कुछ नहीं वाल और आप प्रवोक तो विरेंद्सावाग ने किया ना विरेंद्सावाग को भी आपको अगर आज आप राशित लतीफ के लिए वीडियोस बना रहे हैं आपको विरेंद्सावाग के लिए वीडियोस बनाने चाहिए तो क्या उनका नहीं खौलता होगा जब हम लोग उनके बारे में ऐसी बाते करते हैं क्यों नहीं हम लोग एक ऐसी बाते करते हैं पूरा देश उटके लड़ाई लड़ने पे चल देता है क्रिकेट को क्रिकेट, आज इंडियन टीम भी पाकिस्तान के साथ खेलती है तो क्या हाथ नहीं मिलाती है, तो क्या उनके साथ खाना नहीं खाती होगी, या उनको अच्छूत समझती होगी, ऐसा आप लोग, I don't know, आज जब पाकिस्तान जीती, पाकिस्तान ने जिस तरह से खेला, मेरे को वो एरा याद आ गया, जिस समय वसीम, वकार, शोई भकतर, ये हम लोग जब बॉलिंग करते थे, और हमारे प्लेयर्स खेलते थे, सचिन दंदुलकर, सौरफ गांगुली, राहुल द्रवेड, मौहमद अजरुद्दीन, हम लोग जब देखते थे, तो हमारे दिल उपर नीचे होते थे, उनकी बॉलिंग देखते में, क्या मज़ा था था जो उनका डॉमिनेशन था, जो उनका क्रिकेट जिस तरह से वो लोग खेलते थे, और इंडिया पाकिस्तान के जो राइवलरीज होते थे, उसमें क्या मज़ा आता था, वो ही हम लोग को, चाहे वो 96 का वर्ल्ड कप हो, चाहे वो कोई भी चीज हो, वो सम्में जो मज़ा था वो मज़ा आज देखने को मिला हम लोगों को, तो मैं यही बूलना चाहूंगा कि क्रिकेट को आप लोग उपर रखिये, क्रिकेट की मैरिट को समझिये, आज उन लोग को जब मैं देख रहा था तो ऐसा लग रहा था क्यार ये तो अपनी जैसे लगते हैं, उनके बहुत क् पाकिस्तान नहीं हुआ होगा, जब ये लोग साथ में रहते होंगे तो कितना अच्छा लगता होगा, कितना मज़ा आता होगा, और सच में कहीं ना कहीं उनके लिए खुशी भी हुई, क्योंकि उन्होंने इस तरह से खेला, और उन्होंने अंडर डॉग होके विल्कुल हम उनको एक तरफ कर दिया, और हम लोग बेस्ट होके भी हम लोग ने उनके सामने घुटने टेके, तो इसमें इस क्रिकट यार यह सब होता है, लेकिन उन्होंने जिस तरह से खेला, हमको उसकी वहवाई करनी चाहिए, और वही न्यूस चैनल जो ऐसे से कविता पढ़ रहे थ जब यह मैच खतम हुआ, तो उसमें शिव जी का कोई प्रार्थना का मंतर चला रहे थे, और अभी अगर इंग्या जीता होता, तो वह वापस उनका प्रोग्राम चल रहा होता, जो कि नहीं चल रहा था, मैंने सबसे पहले जाके वही न्यूस चैनल देखा, कि आब यह तो इसलिए मैं कहता हूँ कि भगवान की लाठी में आवाज नहीं होती है, किसी को कम मत समझिये, किसी को कमजोर मत समझिये, दुनिया में कोई चीज इंपॉसिबल नहीं है, हर इंसान जिसको भगवान में बनाया है, बेमिसाल बनाया है, किसी के अंदर कोई कमी नहीं है, और हम लोग, हम इंडियन्स जो हैं, मेरे को मैं प्राउड करता हूँ कि मैं भारत में पैदा हुआ हूँ, मैं भारत वर्ष में हूँ और मैं एक इंडियन हूँ, लेकिन उससे उपर मेरे लिए चीज है, कि हम लोगों की इज़त करें, किसको ही हम ऐसे स्टेटमेंट ना दे, जिससे किसी को हुट हो, क्रिकेट को हम लोग प्यार करते हैं, जैसे आज रिकी पॉइंटिंग है, ब्राण लारा मेरे फेवरेट है, मैं देखो तो सचिन मेरे को एक लेजंड है, तो ब्राण लारा मेरे लिए बहुत, मतलब उनसे क्लासी बैट्समें मैंने नहीं देखा, वैसे ही इनकी टीम में है, तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि आप लोग यह तरह के स्टेट्मेंट्स हम लोग पर अच्छे ही नहीं लगते हैं, हम लोग बहुत छोटे दिखते हैं, इस तरह की बाते करके, आपको वीडियो बनाने हैं, तो अगर विरेन सबाग ऐसी बात करें, आप यह ऐसा वीडियो बनाई है कि विरेन सबाग को भी पता चले कि इस तरह की बातें ना हूँ, और ऐसी ही चीज सौरब गांगली ने भी विरेन सबाग को डाटा कि आप इस तरह की कमेंट करना बंद करिये, तो यह क्याना इस वाता हूँ यार कि मैं, और अभी इंडियन को प्लीज विलन मत बनाईएगा, इंडियन टीम को, उन्होंने बहुत अच्छा खेला है, और वो यह भी खुशी है कि आज उन लोग ने बहुत अच्छे से खेला है, और आप यह सुचिए कि उनकी कंट्रीज में इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं होते हैं, फिर भी इस तरह से उठके आया है, वही होता है कि यार कमजोर के साथ भगवान होता है, आज शाद भगवान ने उन अच्छे से सब लोग रहिए, एक दूसरे से प्यार बनाए रखिये, किसे की लिए ऐसे कमेंट मत करें चाहे वो बांगलादेश हो, पाइस्तान हो, फिर पाकिस्तान हो, फिर दुनिया की कोई टीम हो, फिर सब को इज़त दीजिए, उस्से हमारा रुदबा बनता है, उससे Thank you very much.